हेलो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ASSAM FARMER यूट्यूब चैनल। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना मत भूलिए। आज हम बात करेंगे Classical Swine Fever के बारे में। तो Classical Swine Fever का सिम्टम क्या है, Classical Swine Fever कैसे फैलता है, एक pig से दूसरे pig तक ट्रांसमिशन कैसे होता है और हमारा फार्म को Classical Swine Fever से कैसे बचाएं, कैसे प्रोटेक्ट करें। तो Classical Swine Fever एक वायरस से होने वाला डिजीज़ है। डिजीज़ वायरस का नाम है स्वाइन वायरस। तो हम अभी डिस्कस करेंगे सिम्टम्स। जब Classical Swine Fever होता है तो जो pig का बॉडी टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। स्किन में आपको रेड रेड डॉट देखने को मिलेगा, बस स्किन रेड पड़ जाएगा। वो फिर जो आपका pig है वो खाना कम्प्लीटली छोड़ देगा, खाना नहीं खाएगा। और उसके खाना छोड़ने के बाद वो उसको और एक इशू आएगा वीकनेस का, वो बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगा। और एक सिम्टम है, कभी-कभी जब Classical Swine Fever होता है तो pig का आँखें लाल हो जाता है और आँखें आँखों से पानी निकलना शुरू हो जाता है। ये भी एक सिम्टम है। और एक सिम्टम है, कभी-कभी आपका डायरिया होता है। और Classical Swine Fever आपका pig का नर्वस सिस्टम में अटैक करता है, तो नर्वस सिस्टम को बहुत ज़्यादा वीक कर देता है। तो जब Classical Swine Fever होता है तो जो pig है वो अच्छे से खड़ा नहीं हो पाएगा या वो अच्छे से वर्क भी नहीं कर पाएगा। तो ऐसा सिम्टम आपके फार्म में दिखाई दे रहा है तो आपको मतलब मालूम पड़ जाएगा कि आपका फार्म में Classical Swine Fever हो गया है। दूसरा पॉइंट है ट्रांसमिशन या स्प्रेड। एक pig से दूसरे pig को Classical Swine Fever कैसे होता है इस बारे में डिस्कस करेंगे। पहला तो डायरेक्ट कांटेक्ट, मतलब कोई Classical Swine Fever से इन्फेक्टेड pig आपका दूसरे pig को डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गया तो वो Classical Swine Fever से इन्फेक्टेड हो सकता है। या इन्फेक्टेड pig का यूरिन, लीड, थूक, इससे भी आपका pig दूसरा pig इन्फेक्टेड हो सकता है। या कभी-कभी क्या होता है, इन्फेक्टेड pig को जिस बर्तन में दाना दिया है सेम बर्तन में ही आपने दूसरे pig को भी दाना दिया होगा तो वो भी आप वो अच्छा pig भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। और कभी-कभी हम ह्यूमन भी ट्रांसमिशन का काम करते हैं। कभी क्या होता है, किसी फार्म में हम चला गया, उस फार्म में Classical Swine Fever आया होगा तो आपके क्लोथ्स या शू या ग्लोव्स में आपका वो वायरस आ सकता है। तो हम किसी फार्म में जाते हैं तो फिर फार्म से आने के बाद आप घर में अच्छे से कप, कपड़ा चेंज करके फिर आपके फार्म में आना चाहिए, because आपके क्लोथ्स में वो वायरस आ सकता है।
तीसरा पॉइंट है हमारे फार्म को Classical Swine Fever से कैसे प्रोटेक्ट करें। तो जो Classical Swine Fever का जो वैक्सीन मिलता है उसको हमें टाइम टू टाइम देना है और जिस स्टोर से हम वैक्सीन खरीदेंगे उनसे पूछना है कि उन्होंने कोल्ड चेन मेंटेन किया है या नहीं किया है। और आप जब फार्म तक वैक्सीन ले आएंगे तो आप भी कोल्ड चेन मेंटेन करके ले आए। Because मैंने अभी दो फार्म के बारे में सुना है, उन्होंने वैक्सीनेशन दिया था फिर भी Classical Swine Fever आया, because जो कोल्ड चेन है वो टूट गया होगा, इसलिए Classical Swine Fever दिखाई दिया। तो और एक आपके फार्म में कोई एक pig में Classical Swine Fever दिखाई दिया है तो उसको आपको रिमूव करना है इमीडिएटली। और कभी एक pig मर गया या जितना भी pig मरता है Classical Swine Fever से, उसको आपके फार्म से ले जाना है और उसको अच्छे से डंपिंग करना है। और आपके एरिया में Classical Swine Fever आता है तो आपको फार्म में कोई विजिटर को एंटर करने का देने का नहीं, because वो विजिटर आपका उसका शू क्लोथ्स या ग्लोव्स के थ्रू वो वायरस ले आ सकता है। और आपका फार्म को हाइजीन करके रखना है, अच्छे से क्लीन करना है, रेगुलर आप वॉश कीजिए, जो हाइजीन मेंटेन करने के लिए ट्राई कीजिए। मेरा वीडियो देखकर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।